हेलो गाइस तो इस पार्ट में जंग ने डिसाइड किया था कि वो जल्द से जल्द जिंगतियान की मकसद के बारे में पता लगाएगी। उसके बाद सुई सोच रही थी कि जंग ने उसे मेडिकल डॉक्टर की प्रेस्क्रिप्शन दी है, इसका मतलब वो इतनी सिंपल नहीं है। वैसे भी अब उसे मेरे फेक होने के बारे में पता है, वो कभी भी मुझे एक्सपोज कर सकती है, इसलिए वो उसे मारने के बारे में डिसाइड करती है और किसी से कॉन्टेक्ट करती है। उसके बाद रात में कोई गुंडा जंग पर अटैक कर देता है तो वो उसे पूछती है कि तुम्हें यहाँ किसने भेजा है, पर वो कुछ नहीं बताता और फिर दोनों में फाइट होने लगता है। इसी बीच जंग को चोट भी लग जाती है, पर फिर भी वो उससे फाइट कर रही थी। पर तभी वहाँ पर जिंगतियान आता है तो वो एक्टिंग करने लगती है कि वो कमजोर है और उसे चोट लगी है। जिंगतियान उसकी केयर करने लगता है, तभी वो गुंडा उस पर अटैक कर देता है। पर जंग ये सोचकर बीच में आ जाती है कि वो ऑर्डिनरी सा पर्सन है, अगर उसे हिडन वेपन लग गया तो वो बहुत हर्ट हो जाएगा और वो उसे हर्ट नहीं होने दे सकती थी। तभी वहाँ असिस्टेंट और बाकी सब आ जाते हैं तो जिंगतियान उन पर चिल्लाता है कि एक गुंडा घर में घुस आया और किसी ने भी नोटिस नहीं किया, जाओ जाकर उसे ढूंढो और इन्वेस्टिगेट करो कि इस मैटर में कौन कौन लोग शामिल हैं, उन्हें मैं छोड़ूंगा नहीं कहकर वो जंग को लेकर हॉस्पिटल चला जाता है। नेक्स्ट सीन हॉस्पिटल में दिखाया जाता है। जैसे ही जंग को होश आता है तो वो जिंगतियान से पूछती है कहीं तुम हर्ट तो नहीं हुए, तो वो बताता है कि वो ठीक है। और फिर जंग अपने बेबी के बारे में पूछती है कि वो ठीक तो है ना, पर वो कुछ नहीं बता रहा था। तो वो वरीड हो जाती है और पूछने लगती है कि बताओ ना क्या हुआ, क्या हमने अपने बच्चे को खो दिया, तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो। तो वो कहता है ऐसी बात नहीं है। इतने में वहाँ पर डॉक्टर आ जाती है और वो बताती है कि तुम प्रेग्नेंट नहीं थी, तुम्हारे हार्मोन थोड़ा अबनॉर्मल हो गया था इसलिए रिजल्ट पॉजिटिव आया था, पर फैक्ट यही है कि तुम प्रेग्नेंट नहीं हो। ये जानकर जंग सैड हो जाती है और कहती है मुझे लगा था कि मैं मेडिकल में बहुत ही स्किल्ड हूँ, पर मुझे नहीं पता था कि मुझसे इतना बड़ा मिस्टेक हो जाएगा। जिंगतियान उसे कंसोल करने की कोशिश करता है और कहता है कि हमें और भी चांस मिलेंगे, पर वो उसे वहाँ से जाने के लिए कहती है क्योंकि वो थोड़ी देर अकेले में रहना चाहती थी। दूसरी साइड असिस्टेंट ने उस गुंडे को पकड़ लिया था और उसकी अच्छी खासी धुलाई कर रहा था। तभी वहाँ पर जिंगतियान आता है और पूछता है कि इसने अभी तक कन्फेस किया या नहीं। असिस्टेंट कहता है कि ये अंडरवर्ल्ड से है, मर जाएगा पर सच नहीं बताएगा। तो वो उसे टॉर्चर करने के लिए कहता है और उसे बताने लगता है कि वो कोल्ड वाटर टॉर्चर करेगा, वो बहुत पेनफुल होता है, तो वो सच बता दे। पर वो फिर भी कुछ नहीं बताता और कहता है हम अंडरवर्ल्ड से हैं, चाहे तुम कुछ भी कर लो, हम अपने एम्प्लॉय के साथ बिट्रे नहीं करेंगे। और फिर वो लोग उसे बहुत टॉर्चर करते हैं तो वो फाइनली सच बता देता है कि सुई ने उसे भेजा था। नेक्स्ट सीन में सुई हॉस्पिटल जाती है जंग से मिलने के लिए, तो वो पूछती है कि तुम यहाँ क्यों आई हो। जंग कहती है तुम हॉस्पिटलाइज हो इसलिए मैं तुम्हारे लिए चिकन सूप बनाकर लाई हूँ, कहकर वो उसे पीने के लिए देती है। पर वो मुझे भूख नहीं है कहकर जा रही थी तो वो उसे रोकती है और कहती है तुम मेरे सूप पीने से डर क्यों रही हो। तो जियांग कहती है इस सूप में तुमने कुछ मिलाया है इसलिए मैं नहीं पी रही हूँ। वो कहती है मैंने ये सूप अच्छे इंटेंशन से बनाया है और वैसे भी मैं मेडिकल डॉक्टर हूँ तो ऐसा कैसे कर सकती हूँ। जंग कहती है तुम अच्छी तरह जानती हो कि तुम मेडिकल डॉक्टर हो या नहीं, और अगर तुमने इस सूप में कुछ नहीं मिलाया तो तुम खुद पी कर दिखाओ। तो वो कहने लगती है मैं तुम्हारी बात क्यों सुनूं, वैसे भी तुम एक कंट्री साइड गर्ल हो, लकीली तुमने ब्रदर जिंगतियान से मैरिज कर लिया था और अब तो तुमने अपना बच्चा भी खो दिया है, तो तुम किस राइट से मुझसे बात कर रही हो। और वो उस पर सूप फेंकने वाली थी पर जंग उस पर ही गिरा देती है। इतने में वहाँ पर जिंगतियान आता है तो सुई कहने लगती है कि ये मुझे बुली कर रही है। वो पूछता है कि क्या हुआ था, तो सुई बताने लगती है कि मैं इसके लिए चिकन सूप बनाकर लाई थी, पर इसने ना सिर्फ पीने से मना कर दिया बल्कि मेरे ऊपर ही गिरा दिया।
मुझे पता है कि इसने अपना बेबी खोया है, इसलिए अपसेट है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि वो अपना सारा गुस्सा मुझ पर निकाल दे। तुम्हें मेरे लिए स्टैंड लेना होगा। और सोचती है कि अब तो बेबी भी नहीं रहा तो मैं भी देखती हूँ तुम कैसे एरोगेंट बनती हो। तो जिंगतियान कहता है हाँ इसमें जैंग की गलती है, मैं उसे डांटूंगा, पर तुम पहले असिस्टेंट के साथ घर चली जाओ, मैं तुमसे बाद में मिलूंगा। तो वो खुश होकर चली जाती है और फिर जिंगतियान जैसे ही जैंग के पास जाता है तो वो कहती है मुझे पता है कि हमने ये मैरिज बेबी की वजह से किया था, अब जब बेबी ही नहीं है तो मुझे नहीं लगता कि हमें इस मैरिज को कंटिन्यू करना चाहिए। तो वो कहता है अभी मैंने जो कुछ भी कहा उस वजह से ऐसा कह रही हो ना, कहकर उसे एक्सप्लेन करने वाला था, पर वो उसे रोक देती है और डिवोर्स की बात करती है और कहती है डिवोर्स के बाद मैं तुमसे कोई प्रॉपर्टी नहीं लूंगी, तो तुम बिना टेंशन के मुझे डिवोर्स दे सकते हो। ये सुनकर जिंगतियान गुस्सा हो जाता है और वो डिवोर्स देने से मना कर देता है। वो पूछती है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, वैसे भी हमारा मैरिज फेक था। जिंगतियान कहता है मैरिज मैरिज होता है, जब मैंने डिसाइड कर लिया था कि मैं तुमसे मैरिज करूंगा तब से तुम मेरी वाइफ बन गई थी, बेबी हो या ना हो मैं तुम्हें कभी डिवोर्स नहीं दूंगा। और वो उसे किस कर लेता है और कन्फेस करता है कि वो उसे लाइक करता है, चाहे उसकी आइडेंटिटी जो भी हो, उसके जितने भी सीक्रेट्स हो, बस उसने उसे ही चूज किया है। जैंग सोचती है मेरी आइडेंटिटी स्पेशल है, अगर मैं तुम्हारे साथ रही तो तुम हमेशा हार्म ही होगे, इसलिए अच्छा हुआ कि हम दोनों अलग हो जाएं। सोचकर वो उसे मना कर देती है कि मैं तुम्हें लाइक नहीं करती और मुझे डिवोर्स चाहिए। ये सुनकर वो शॉक्ड हो जाता है और कहता है क्या तुम्हारे पास हार्ट नहीं है, और ये कहकर वहाँ से चला जाता है कि दोबारा डिवोर्स की बात मत करना, मैं तुम्हें कभी जाने नहीं दूंगा। नेक्स्ट सीन में सुई जिंगतियान से जंग की बुराई कर रही थी कि वो कोई प्रेग्नेंट वगैरह नहीं थी, वो बस ट्रिक करके तुमसे पैसों के लिए मैरिज करना चाहती थी, वो कंट्री साइड गर्ल है, तुम्हारे लिए बिल्कुल भी सुइटेबल नहीं है, तो तुम सैंग फैमिली से जल्दी से उसे निकाल दो। जिंगतियान पूछता है इस बार जो जंग हट हुई है क्या उससे तुम्हारा कोई लेना देना है? तो वो डर जाती है और सोचती है कि मैंने सुना है वो गुंडा मर गया है, तो जिंगतियान को इस बारे में कभी पता नहीं चलेगा। सोचकर कहती है मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है, जरूर कोई मुझे फ्रेम करना चाहता है, हम दोनों तो एक दूसरे को कब से जानते हैं, तुम मुझ पर ऐसे झूठा इल्जाम कैसे लगा सकते हो? जिंगतियान कहता है वो तो अभी पता चल जाएगा। और फिर असिस्टेंट उस गुंडे को लेकर आता है, उसे देखकर सुई डर जाती है कि ये तो मर गया था, तो फिर सडनली अपीयर कैसे हो गया? जिंगतियान गुंडे से पूछता है क्या ये वही लड़की है जो तुम्हारा एम्प्लॉयर है? तो वो हाँ कहता है। तो सुई उसे थप्पड़ मार देती है कि तुम झूठ क्यों बोल रहे हो और मुझे फ्रेम क्यों कर रहे हो? और फिर जिंगतियान से कहने लगती है कि इसकी नॉनसेंस बातें मत सुनो, मुझे कोई फ्रेम करना चाहता है। पर वो उस पर बिलीव नहीं करता और कहता है सच हमारे सामने है, फिर भी तुम झूठ बोल रही हो। तो सुई एक्सेप्ट कर लेती है कि हाँ मैंने ही किसी को भेजा था जैंग को मारने के लिए, तो क्या हो गया, वो मरना ही डिजर्व करती है। तो जिंगतियान कहता है पास्ट में मैं तुम्हारे साथ काइंड था, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये सब कुछ करने की? और वो उसकी कंपनी के साथ जो भी कॉपरेशन था उन सबको कैंसिल कर देता है। तो वो उसे माफी मांगने लगती है कि मुझसे गलती हो गई, पर वो उसे घर से बाहर निकालने के लिए कहता है। गार्ड उसे लेकर जा रहा था तो सुई कहती है क्या तुम मैं को ढूंढना नहीं चाहते? अगर तुम मुझे जाने दोगे तो मैं तुम्हारी हेल्प करूंगी। पर वो मना करते हुए कहता है कि मैं कोई और रास्ता ढूंढ लूंगा। और फिर गार्ड उसे बेहोश करके ले जाता है। तभी उसे पता चलता है कि ग्रैंडपा उसे मिलने आए हैं। तो जिंगतियान उनसे मिलने जाता है। वो पूछते हैं कि मैंने सुना है कि बच्चा अब नहीं रहा, बताओ मुझे क्या हुआ था? तो वो बताता है कि डॉक्टर से कुछ मिस्टेक हो गया था, वो प्रेग्नेंट नहीं थी। ये सुनकर ग्रैंडपा सैड हो जाते हैं और कहते हैं मैंने सोचा था कि फाइनली मेरा ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड आने वाला है। तो वो कहता है आप चिंता मत कीजिए, फ्यूचर में हो जाएगा। ग्रैंडपा कहते हैं जंग बहुत ही ब्रेव और कैपेबल है, अगर तुम दोनों साथ में खुश रहोगे तो मैं भी रिलैक्स हो जाऊंगा। तभी जिंगतियान को जंग का मैसेज आता है कि उसने डिसाइड कर लिया है वो उसे डिवोर्स देगी।
उसे कोई प्रॉपर्टी नहीं चाहिए और उसे डिवोर्स एग्रीमेंट रेडी करने के लिए कहा है और फिर सिविल ब्यूरो जाकर डिवोर्स ले लेंगे। दूसरी ओर जंग हॉस्पिटल से सीधे घर बाय करने के लिए जा रही थी क्योंकि उसके पास कोई घर नहीं था और वो जिंगतन को ब्लॉक कर देती है और सोचती है कि मैं तुम्हें अवॉइड नहीं करना चाहती, पर हम दोनों सेम वर्ल्ड से नहीं है। दूसरी साइड ग्रैंडपा पूछते हैं कि क्या हुआ, तो वो बताता है कि जंग डिवोर्स लेना चाहती है। तो वो उस पर ही चिल्लाने लगते हैं कि तुम्ही ने उसे अपसेट किया होगा, इसलिए वो डिवोर्स लेना चाहती है। जंग बताता है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, तो वो उसे जल्दी से जंग को फोन करके खुद को एक्सप्लेन करके उसे घर वापस लाने के लिए कहते हैं। जिंगतियान जैसे ही जंग को फोन करती है तो उसे पता चलता है कि वो उसे ब्लॉक कर चुकी है। ये सुनकर ग्रैंडपा परेशान हो जाते हैं। तो वो कहने लगता है कि उसके फ्रेंड्स और फैमिली नहीं है तो वो ज्यादा दूर नहीं गई होगी, हम उसे ढूंढ लेंगे। तो वो उसे जल्दी से ढूंढने के लिए भेज देते हैं। दूसरी साइड जंग अपने न्यू घर में डिनर कर रही थी, तभी उसके घर पर कोई आता है। वो जैसे ही डोर ओपन करती है तो वो कोई और नहीं बल्कि जिंगतियान ही होता है। जंग शॉक्ड होकर पूछती है कि तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यहाँ हूँ, पर जिंगतियान उसे अपना सामान पैक करके घर वापस चलने के लिए कहता है। तो वो कहती है हम डिवोर्स लेने वाले हैं तो ये अप्रोप्रिएट नहीं होगा कि मैं तुम्हारे घर पर रहूँ। वो कहता है कौन डिवोर्स के लिए एग्री है, मैं तो नहीं हूँ। जंग कहती है हमने बेबी के लिए मैरिज किया था, अब जब बेबी ही नहीं है तो मुझे लगता है कि हमारे मैरिज को यहीं पर एंड कर देना चाहिए। ऐसा कहकर वो डोर लॉक करने वाली थी, पर जिंगतियान घर के अंदर घुस जाता है और कहता है अगर तुम मेरे साथ घर वापस नहीं आना चाहती तो मैं यहीं तुम्हारे साथ रहूंगा। और वो डिनर करने के लिए बैठता है और उसे भी कहता है कि तुम वहाँ क्या कर रही हो, आकर डिनर करो। जंग कहती है तुम बहुत जिद्दी हो, और वो भी उसके साथ बैठकर डिनर करने लगती है। उसके बाद जंग सोने जा रही थी, जिंगतियान भी उसके पीछे पीछे जा रहा था। तो वो कहती है अब मुझे सोना है तो तुम यहाँ से जाओ, पर वो कहता है मुझे भी सोना है। तो जंग कहने लगती है तुम्हारे यहाँ पर कोई भी चीजें वगैरह नहीं है तो तुम अपने घर वापस चले जाओ। तभी वहाँ पर असिस्टेंट जिंगतियान का सामान लेकर आ जाता है। तो वो पूछता है अब तो मेरा सामान भी आ गया है तो क्या अब मैं यहाँ रुक सकता हूँ? तो जंग कहती है तुम्हारी मर्जी, और वहाँ से चली जाती है। तो वो खुश हो जाता है और यहाँ पर ये पार्ट खत्म हो जाता है।